नमस्कार, Sanskriti IAS के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और आज हम चर्चा करने वाले हैं भारत मालदीव के जो संबंध थे वो अब मधुर नहीं रह गए हैं। इसी के पश्चात इसका फायदा उठाते हुए China ने क्या किया है, मालदीव के साथ अपना फ्री सैन्य समझौता हस्ताक्षर किया है। अब इस फ्री सैन्य समझौते हस्ताक्षर का मतलब क्या है, यानी कि China का कहना है कि वो जो भी हेलीकॉप्टर्स होंगे या इससे संबंधित कई नई टेक्नोलॉजीज होंगी वो मालदीव को फ्री ऑफ कॉस्ट देगा। ठीक है, मालदीव उसे अपनी सेना में शामिल करेगा और उसको जो अपने सैनिक हैं उन, वो ट्रेन करवाएंगे। ठीक है, तो फाइनली होगा क्या कि China इस माध्यम से बेसिकली अपना जो मिलिट्री बेस है वो Maldives में बनाना चाहता है India को काउंटर करने के लिए। ठीक है, एक सोची समझी एक लंबी सी साजिश है जो आपको समझ में आ रही है। जैसे मैंने बताया कि मालदीव के संबंध अब भारत के साथ मधुर नहीं रह गए हैं। लास्ट डेडलाइन दी थी Maldives ने कि मार्च तक वो अपने जितने भी मिलिट्री कैंप बेस है और जितने भी मिलिट्री सैनिक्स हैं वो हटा ले मालदीव से, कौन, India. ठीक है, तो अब India के जितने भी मिलिट्री बेस हैं वहां से हट जाएंगे। फाइनली अब वहां पर कब्जा कौन करेगा, China कब्जा करेगा। अब China ने अभी तक जितने भी प्रोग्राम किए हैं आप देखोगे ना, कहीं ना कहीं, चाहे वो सदस्यता को लेकर के हो, भारत कहीं भी यदि बहुत अच्छा कार्य कर रहा होता है तो China वहां पर एक जो टांग अड़ाने वाली बात होती है वो लेकर के सामने आता ही आता है। ठीक है, और यदि बात की जाए मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू की, तो वो China की पॉलिसी से बहुत ज्यादा प्रभावित है और कहा भी ये जा रहा था कि वो इतने ज्यादा प्रभावित हो चुके हैं कि ये जो उन्होंने मिलिट्री बेसेस की बातें करी हैं, जो चुनाव जीते हैं वो इसी बेसिस पे जीते हैं। ठीक है, उनका ये नारा ही था कि वो अगर राष्ट्रपति बनेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो भारत के मिलिट्री बेसेस है उनको हटाएंगे। India आउट की जो नीति थी वो अपने चुनाव के दौरान उन्होंने अपनाई थी। ठीक है, तो इससे संबंधित क्या महत्वपूर्ण बिंदु होने वाले हैं, इससे भारत को क्या प्रभाव पड़ेगा, मालदीव को क्या प्रभाव पड़ेगा और China को इससे क्या फायदा मिलने वाला है, इन सारी चीजों पर विस्तार से चर्चा करेंगे, तो अंत तक जरूर बने रहिएगा। देखते हैं अपने टॉपिक पे आते हैं। तो न्यूज में खबर छपी, खबर क्या थी कि China Maldives sign new military agreement, और ये जो मिलिट्री अग्रीमेंट है ये क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ऐसा China लॉलीपॉप दे रहा है Maldives को। ठीक है, amid strained relation with India. ठीक है, क्योंकि उन्होंने बोला कि ये फ्री है, कोई आपको चार्ज नहीं देना है, Maldives को कुछ भी नहीं देना है। लेकिन इससे पहले मालदीव China से बहुत सारा डेप्ट ले चुका है। ये आईएमएफ की रिपोर्ट थी और आईएमएफ ने कहा कि आने वाले समय में मालदीव की स्थिति जो है वो बहुत ही खराब होने वाली है, क्योंकि China से उस, उसने इतना ज्यादा डेप्ट ले लिया है। आप इस न्यूज को जाकर के सर्च करिएगा। ठीक है, आईएमएफ ने ऑफिशियली अपने अकाउंट में ये पोस्ट भी किया था। ठीक, वही बात करूं मैं China की, उन्होंने क्या अग्रीमेंट्स किए हैं, क्या साइन एग्रीमेंट्स उनके रहे हैं, तो China कभी भी खुल करके सामने नहीं आता है, चाहे वो बेल्ट रोड इनिशिएटिव्स की बात हो कि उसके तहत उसने लगभग 375 बिलियन डॉलर का सारे जगह पर लोगों को ऋण प्रदान किया। क्या इंटरेस्ट रेट था, क्या चीजें रही थी, China ने इसके बारे में कुछ नहीं बताया। लेकिन सेम एज इट इज अभी जब इसने एग्रीमेंट साइन किया है तो उस पर भी कोई खुलकर के बात सामने नहीं आई है। खाली बस यह कहा जा रहा है कि 20 मुद्दों पर यहाँ पर एग्रीमेंट साइन किया गया है। किसके किसके बीच? Maldives और China के बीच। उन 20 मुद्दों में 5 मुद्दे मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी कि कौन कौन से रहे हैं। अच्छा, जब ये एग्रीमेंट साइन किया गया तो क्या वहां की जनता को जानने की उत्सुकता नहीं थी, Maldives की जनता को जानने की उत्सुकता नहीं थी कि एग्रीमेंट किन बेसिस पे साइन किया गया है या उस एग्रीमेंट में क्या लिखा है। वहां की बहुत सारी पॉपुलेशन ऐसी ऐसी थी जिसने ट्वीट किया, कहा कि हमें भी यह जानना है कि हमारे देश के राष्ट्रपति China के साथ किस तरीके का एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं, बट उस पर भी कोई रिएक्शन नहीं आता है। ठीक है, तो ये तो रही एग्रीमेंट की बात। अब China से इसको क्या फायदा मिलने वाला है और फाइनली India इसको कैसे काउंटर करेगा, इन सारी चीजों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो रक्षा सहयोग पर तो इन्होंने समझौता कर लिया है। अब जैसे मैंने बताया कि समझौते में लगभग 20 बिंदुओं, 20 मुद्दों को शामिल किया गया है, जिसमें से पर्यटन का सहयोग एक इंपॉर्टेंट हो जाता है, दूसरा है आपदा जोखिम न्यूनीकरण, फिर इसके बाद तीसरा हो जाता है ब्लू इकोनॉमी, ब्लू अर्थव्यवस्था पर यहाँ पर जोर दिया जाएगा, सहयोग दिया जाएगा, किसके द्वारा? China के द्वारा Maldives को। ठीक है, डिजिटल अर्थव्यवस्था में निवेश, इसमें क्या करेगा China? सहयोग करेगा Maldives के लिए। ठीक है, दोनों देशों द्वारा द्विपक्षीय संबंधों को व्यापक राजनीतिक सहकारी और साझेदारी तक बढ़ाने की घोषणा की गई है। मोहम्मद मुइज्जू मालदीव के नए राष्ट्रपति बनने के बाद से वो भारत से लगातार दूरियां और चीन से जुड़ाव की स्थिति देखने को मिल रही थी और कहा भी जा रहा था ये चीन की भाषा ही बोल रहे हैं। ठीक है, आगे बात कर ले, चीन और मालदीव ने वर्ष 1972 में औपचारिक रूप से राजनयिक संबंध की शुरुआत की थी। यदि हम किसकी बात करें, मालदीव और China के संबंधों की बात करें। ठीक है, वर्ष 1990 के दशक में मालदीव चीन के लिए रुचि का क्षेत्र बन गया। क्यों बन गया? क्योंकि वह भारत के बहुत नजदीक था, इसलिए बन गया। ठीक है, क्योंकि चीन को क्या था, हिंद महासागर में अपनी शक्ति और उपस्थिति बढ़ानी थी, कारण ये था। ये जो जियोपॉलिटिक्स है इसमें फाइनली आप देखोगे कि China जीतता हुआ दिखाई दे रहा है। और जियोपॉलिटिक्स क्या है यहाँ पर, हिंद महासागर, जहां पर China को अपनी पहुंच बढ़ानी है। China क्या करना चाहता है, यहाँ पर अपनी उपस्थिति को मजबूत बनाना चाहता है। उसको इससे लाभ क्या मिलेगा, एक तो ट्रेड उसका जो वे है वो बन जाएगा, दूसरा वो India को काउंटर कर पाएगा और साथ ही साथ India की सारी गतिविधियों पर अपनी नजर रख पाएगा। ठीक है, ये इसका कारण था। मालदीव पर प्रभाव इसीलिए बनाना आवश्यक था China का। चीन के व्यापक प्रयासों के बाद मालदीव ने वर्ष 2009 में बीजिंग में अपना दूतावास शुरू किया था। ठीक है, बहुत ही ज्यादा प्रयासों के बाद यह कार्य हुआ। आगे बात कर लेते हैं, वर्ष 2017 में मालदीव ने चीन के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया, परंतु भारत की चिंताओं के चलते मालदीव के तत्कालीन राष्ट्रपति सोलिह ने समझौते के क्रियान्वयन को रोक दिया। ठीक है, ये कार्य था।
और यही चिंता थी जो चीन की लगातार बनी जा रही थी, वो क्या था कि मालदीव का भारत के प्रति झुकाव और मालदीव के भारत के साथ संबंध। लेकिन इसके बाद राष्ट्रपति बनते हैं मोहम्मद मुइज्जू, जिन्हें क्या देखा कि वह इन बेसिस पर चुनाव जीत सकते हैं और China का उनका जो पॉलिसी था उन्हें बहुत ज्यादा पसंद में आया। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। वर्ष 2022 में चीन और मालदीव के मध्य द्विपक्षीय व्यापार कुल 451 मिलियन अमेरिकी डॉलर था। राष्ट्रपति मुइज्जू चीन की अपनी पहली राजनयिक यात्रा के दौरान दोनों देशों के नेताओं के व्यापक सहयोग के लिए द्विपक्षीय संबंधों के महत्व पर इन्होंने क्या किया, बल दिया। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं इसमें भारत और मालदीव से दूरियां क्यों बढ़ी, क्या इसका रीजन रहा, क्या कारण रहा है और China ऐसा क्या कर रहा है। देखिए, अगर मैं बात करूं कि आ, Maldives में अगर China, मान लीजिए ये है Maldives, ठीक है, ठीक, ये हमारा क्या है, लक्षद्वीप। Maldives में अगर China अपना मिलिट्री बेस बना लेता है तो India इसको काउंटर कैसे करेगा? क्या एक India के पास स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटजी है इसको काउंटर करने की? तो ऑफ कोर्स है। कैसे है? देखिए, लक्षद्वीप में अगर आपको पता हो तो ऑलरेडी India के चार मिलिट्री बेस बने हुए हैं। कहां पर? लक्षद्वीप में। ये है लक्षद्वीप। कितने हैं? चार। अब कितने होने वाले हैं? एक और बन रहा है और वो कौन सा है यदि आपको पता हो तो जटायु। पांचवा यहाँ पे जो बनेगा वो बनेगा आपका जटायु मिलिट्री बेस। ठीक है, कौन सा होने वाला है? जटायु होने वाला है। बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा यहाँ पर ये जो जटायु मिलिट्री बेस बनेगा, क्योंकि ये बन कहाँ रहा है? ये बन रहा है आपका मिनिकॉय एटॉल में, जो कि मालदीव से बहुत ही ज्यादा पास में है। और यदि बात की जाए मालदीव और लक्षद्वीप के बीच की दूरी कितनी है तो दैट इज ओनली 754 किलोमीटर्स। ठीक है, इतनी दूरी है यहाँ पर। और जो एटॉल है, मिनिकॉय एटॉल, वो यहाँ पर स्थित है और यहाँ से मालदीव पर नजर रखना बहुत ही आसान हो जाएगा भारत के लिए। ठीक है, और यहाँ पर क्या बनाया जा रहा है? जटायु मिलिट्री बेस बनाया जा रहा है। अब आप कहोगे कि जटायु मिलिट्री बेस यहाँ पे जो बन रहा है, इससे पहले भी ऑलरेडी चार मिलिट्री बेसेस यहाँ पर बनाए गए हैं, ताकि India क्या कर सके, अपनी सुरक्षा कर सके, देख सके कि आखिरकार मालदीव में क्या काउंटर जो चीजें हैं वो भारत के खिलाफ की जा रही हैं। ठीक है, तो इससे भारत को बहुत ही ज्यादा फायदा मिलेगा और ये भारत के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जिलो जियोपॉलिटिक्स की यदि बात की जाए तो ये जो जटायु मिलिट्री बेस है वो भारत के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो यही कार्य कर रहा है भारत, किसको काउंटर करने के लिए? Maldives और China को काउंटर करने के लिए। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं हम इसमें। जैसे मैंने बोला कि भारत और मालदीव की दूरियां क्यों बढ़ी? देखो, दोनों देशों के बीच वर्ष 2003 में मालदीव आम आदमी चुनाव के बाद टकराव देखने को मिला। ठीक है, मालदीव में सितंबर 2023 को राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव हुए और मालदीव के पूर्व जो राष्ट्रपति थे कौन थे? इब्राहिम मोहम्मद सोली को हरा करके पीपल्स नेशन कांग्रेस के नेता मोहम्मद मुइज्जू राष्ट्रपति बन गए। किस बेसिस पे बने थे वो? जो पूर्व राष्ट्रपति थे वो भारत का पूर्णतया समर्थन करते थे, ठीक है, लेकिन जो वर्तमान में राष्ट्रपति बने वो इस नीति के तहत बने कि वो क्या करेंगे, भारत को यहाँ से पूरी तरीके से India आउट की जो नीति है उन्होंने अपनाई और कहा जैसे ही वो चुनाव जीतेंगे वो सारे मिलिट्री बेसेस खत्म कर देंगे भारत के मालदीव से। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। इन सैनिकों को मालदीव में स्थित नियंत्रण रखने की मदद करने हेतु मालदीव के तत्कालीन राष्ट्रपति ने भारतीय सैनिकों को वहां बुलाया था। वर्ष कब? 1988 में जब तख्ता पलट का प्रयास किया गया था। तो सोचो ये कितना लंबे टाइम तक जो मिलिट्री बेसेस है वो रहे हैं कहां पर? Maldives में। और फाइनली जब एक मोहम्मद मुइज्जू राष्ट्रपति बनते हैं तो ये इतना पुराना जो उनका मे जो हमारा बेस था बेसिकली उसको खत्म कर देते हैं। ठीक है, मालदीव में मौजूदा लगभग 70 भारतीय सैनिकों को वापस भारत भेजने का चुनावी वादा किया गया था। ठीक है कि बेसिकली जब ये चुनाव होंगे तो उसके पश्चात जब हम जीतेंगे तो 70 भारतीयों को वापस भेज देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि जो हमारा सैन्य समझौता हुआ, हमने उनकी जो मदद करी, उनको जो हेलीकॉप्टर्स दिए या फिर जो भी हमने उपकरण दिए, तो उसको चलाने के लिए वहां पर सैनिक थे, उनको समझा रहे थे, लेकिन अब जब ये वापस आ जाएंगे तब वो उसका यूज कैसे करेंगे या उन्हें कैसे बताया जाएगा। देखिए, अब ये जो सैनिक है वो तो वापस पूरी तरीके से बुलाए जाएंगे क्योंकि यह अग्रीमेंट है, ठीक है, लेकिन अब जो सिविलियंस है उनको भेजा जाएगा उसको ऑपरेट करने के लिए, ना कि सैनिक जाएंगे। तो अब कौन जाएंगे? सिविलियंस जाएंगे, ना कि सैनिक जाएंगे। ठीक है, नवंबर 2023 में मालदीव के राष्ट्रपति की शपथ लेने के बाद मुइज्जू के कार्यालय ने आधा आधिकारिक तौर पर घोषणा की कि मालदीव से भारत अपनी सैन्य मौजूदगी वापस ले ले। ठीक है, साथ ही मालदीव के नए राष्ट्रपति द्वारा भारत की यात्रा नहीं की गई, उन्होंने भारत की यात्रा करने से इनकार कर दिया और इसकी बजाय उन्होंने चीन व तुर्की की यात्रा करना ज्यादा इंपॉर्टेंट समझा। ठीक है, हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के दौरे पर गए थे, जहां पर आपने देखा होगा कुछ तस्वीरें भी वायरल हुई थी। उसके पश्चात यहां मालदीव सरकार के तीन मंत्रियों द्वारा कुछ अभद्र टिप्पणी की गई। इसके पश्चात से ये जो मुद्दा है ये बहुत ज्यादा निकल के आया। इसके पश्चात इन जो तीन मंत्री थे इनको वापस मालदीव भी भेज दिया गया था। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं थोड़ा सा भारत और मालदीव के व्यापार के बारे में कि क्या-क्या रहा है और किस प्रकार से ये चीजें चल रही हैं। और साथ ही साथ क्योंकि मालदीव एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भारतीय जो थे मोस्टली वो मालदीव जाते थे पर्यटन के लिए। तो पर्यटन का जो सबसे ज़्यादा एक तरीके से कहिए कि उसको जीडीपी बिल्ड हो रही थी वो भारत के लोगों से बिल्ड हो रही थी, किसकी? Maldives की। ठीक है, अब वहां पर भी Maldives को थोड़ा ना थोड़ा कुछ झेलना पड़ रहा है क्योंकि हम पूरी तरीके से लक्षद्वीप पर फोकस हो गए हैं, लक्षद्वीप को हम डेवलप कर रहे हैं। लक्षद्वीप में आप देखोगे नए नए बीचेस जो है वो डेवलप किए जा रहे हैं। टाटा ने ऑफकोर्स वहां पर दो होटल्स बनाने के लिए मंजूरी दे दी है। तो फाइनली अब India में ही हम कहाँ जाएंगे, लक्षद्वीप में घूमेंगे, ना कि भारतीय Maldives जाएंगे। आपने देखा होगा बाइकॉट Maldives बहुत ज्यादा ट्रेंड में भी था उस टाइम। ठीक है, तो बात कर लेते हैं भारत का मालदीव के साथ व्यापार क्या रहा है। 2018 की बात करें तो निर्यात 28.61 करोड़ था, वहीं आयात 30.1 लाख था। 2019 की बात करें तो 29.2 करोड़ था, वहीं आयात 34.2 लाख था। आगे बात करें 2020 की तो 24.19 करोड़ निर्यात था और आयात हम लगातार ज्यादा ही कर रहे थे, दैट इज 33.3 लाख। 2021 में यह आंकड़ा 31.72 होता है एंड देन 59.4 लाख आयात हो रहा था। 22 में बात करें तो 49.54 करोड़ रुपए और आयात कितना हो रहा था 64.2 लाख रुपीस। एंड देन 2023 सितंबर तक की यदि बात की जाए तो निर्यात था हमारा 41.02 करोड़ एंड आयात था 61.9 लाख रुपीस। ठीक है, जो कि यहां पर आपको डॉलर्स में दिखाया गया है, लाख डॉलर है वो। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं। मालदीव में भारतीय पर्यटकों की यदि बात की जाए तो लगातार संख्या आपने देखी होगी किस तरीके से इंक्रीज हुई है। 2023 में यदि मैं बात करूं तो ये 13 दिसंबर तक का डेटा आपको दिखाई दे रहा है। One lakh ninety three thousand six hundred ninety three पर्यटक मालदीव की यात्रा करने के लिए गए थे। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें थी। अब बात कर लेते हैं रक्षा क्षेत्र में क्या सहयोग था और क्या भारत मदद कर रहा था मालदीव की और क्या मालदीव मदद कर रहा था भारत की। रक्षा क्षेत्र में रक्षा सहयोग अभ्यास एक्वेरिन दोस्ती एक था और ऑपरेशन शील्ड ये आयोजित होता था भारत और मालदीव के मध्य। मालदीव के राष्ट्रपति रक्षा बल के लिए बड़ी संख्या में भारत प्रशिक्षण प्रदान करता था। तो वो क्या करता था, प्रशिक्षित करता था Maldives की जो मिलिट्री थी उनको। पुनर्वास केंद्र की बात करें तो दोनों देशों में अड्डू पुनर्ग्रहण और तट संरक्षण परियोजना के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर है। वहीं आर्थिक सहयोग की यदि बात की जाए तो पर्यटन मालदीव की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार था। जैसे मैंने क्या बताया कि Maldives की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार ही पर्यटन है और वो इस टाइम थोड़ा ना थोड़ा डैमेज हो रहा है। ठीक है, भारत मालदीव का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें भारत पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो मालदीव की जो भौगोलिक स्थिति है वो भारतीय हितों को प्रभावित कर सकती है। मैंने आपको भौगोलिक जो स्थिति है वो बहुत अच्छे से पीछे एक मैप में बताई और जो उसका दूरी है दोनों के मध्य कितनी है, that is only 754 kilometres. ठीक है, तो मालदीव में यदि China अपना मिलिट्री बेस बनाता है तो भारत को वो बहुत ही ज्यादा इफेक्ट करने वाला है। ठीक है, मालदीव पर चीन के प्रभाव से भारत की सुरक्षा संबंधी चिंताएं बढ़ सकती हैं। वर्तमान में इस क्षेत्र में भारत को समुद्री यातायात की निगरानी करने और क्षेत्रीय सुरक्षा बढ़ाने की अनुमति प्राप्त है। भारत पर यह प्रभाव जो है वो पड़ रहा है और वर्तमान में क्षेत्रीय सुरक्षा बढ़ाने की अनुमति हमें प्राप्त है। ठीक है, तो अंत में देख लेते हैं प्रश्न। प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मालदीव और चीन के मध्य हाल ही में पर्यटन सहयोग, आपदा जोखिम न्यूनीकरण, ब्लू अर्थव्यवस्था, डिजिटल अर्थव्यवस्था में निवेश जैसे विभिन्न क्षेत्रों में 20 समझौते हस्ताक्षरित किए गए। दूसरा है मालदीव के वर्तमान राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू की विचारधारा शुरुआत से ही भारत विरोधी रही है। दोनों कथनों पर विचार कीजिए और सही है वो बताइए। केवल दो, केवल एक, एक और दो, ना तो एक ना तो दो। ठीक है, तो इन्हीं सारी चीजों के बारे में आज हम चर्चा करी हम सभी ने। तो प्रश्न का जो उत्तर है वो अवश्य मुझे दीजिएगा। आपके जो भी क्वेरी है वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।